हेलो दोस्तों, पिछले लेक्चर में हमने हेलो वर्ड प्रिंट करना सीखा था, अब हम थोड़ा उसकी मोडिफान फॉर्म देखेंगे, पहले पिछली एक्सराइज को दुबारा हम कर लेते हैं, हमने देखा था कि कुछ भी हमने स्क्रीन पर प्रिंट करवाने के लिए हमने ह प्रिंट हो जाएगा, हेलो वर्ड हम चाहते हैं कि यह सेकंड लाइन में आए हम फिर लिखने हैं प्रिंट अफ डबल कोड्स, एंड में हमने सैमि कॉलन इसलिए पहले लगा दिया है ताकि हमारी कोई एरर ना है हम लिखेंगे हेलो वर्ड मैं चाहता हूँ कि हेलो वर्ड नेक्स लाइन पर आज़े, नेक्स लाइन पर चला जाएगा और मैं एक और प्रिंट आफ करवाता हूँ कि यह एक हेलो वर्ड प्रिंट हो जाए कहां साथ स्पेसिस छोड़के सेमी कोड कंट्रोल एस किया और यहां मैं स्लैश एन लिखूँगा क्योंकि यह करेगा उसी ही अगर मैं यह स्लैश एन नहीं न लिखता तो यहां एक ही लाइन में प्रिंट करवा देगा जैसे देखते हैं अभी आप इस स्लैश एन की वज़ा से न स्लैश एन की वजह से वह नेक्स लाइन में चलाके यह बिला हैलो वर्ल हैलो और यह से सी स्पेसिस के बाद हो गया अगर हम यहां श्लैश एन लिख देंगे यह नेक्स लाइन में चला जाए dell Televisionराइन और यहां के बाद print हो जाएगा ctrl s और यह देखें hello world hello world hello world पहला printf के लिए है simple दूसरा printf slash n जहां हमने यूज किया वो है और यहां तीसरा यह तीसरे printf के लिए है कि दूसरी example करते हैं टास्वन प्रिट अन्ता फॉल्विंग हमने यह starts as it is जैसे यह box रहता है वैसे अपनी स्क्रीन पर प्रिंट करवाने हैं हम दुबारा code block open करेंगे file new mpd file अगें hash include sub-sipelay program safe p2 include std io dot h int main कर्ली बैसिस प्रिंट अ प्रिंट अ प्रिंट अ प्रिंट अ प्रिंट अ स्केर बैकिट्स अ सेमी कॉलन और यहां में स्टार पिंच करवाने हैं तो shift 8 प्रेस करेंगे तो स्टार जा जाएंगे और slash n हम next line में प्रिंट करवाने जाते हैं तो slash n यहां यह इस पुरी को select करेंगे ctrl c c ctrl v करेंगे ctrl s करेंगे और यह हमार पास यह stars प्रिंट हो गए screen पर चले हैं एक और example करते हैं file new impetify ctrl s p3 hash include std देखा आपने यह आपको suggestions दे रहा है int लिखेंगे वह int आगया main main आगया curly braces वह एक डाली दूसरी खुद बाखुद आगया task 2 क्या है हमारा k यह इस तरह की form में print हो जाए यह पहले 5 star है फिर 4 फिर 3 फिर 2 फिर 1 चले इससे करते हैं सबसे पहले print है इसमें हम पांट स्टार लिखते हैं पांट स्टार एक दो तीन चार पांट slash n slash n क्यूंकि वो next line में जाए इस वज़े से हमने slash n लिखा दोबारा print आफ करेंगे अब इसमें हम कितने start लगाएंगे चार एक दो तीन चार इसको भी slash n करेंगे print f 2 star 3 star एक दो तीन slash n print f 2 star back slash n print f 1 star यह हम slash n नहीं लगाएंगे क्योंकि वो आखरी है तो वो खुद बाखुद प्रिंट है जाएगा ctrl s करेंगे build and run पे क्लिक करेंगे और यह देखें हमारे पास as it is वो प्रिंट हो गया 5 4 3 2 1 star print f example के लिए आज के लिए इतना ही next lecture में हम data type के बार में पढ़ेंगे आज के लिए इतना ही अलाहाफिस